Good afternoon to everyone. आज हम पढ़ेंगे प्रोनाउन का टॉपिक। नाउन का हम कर चुके हैं और एक्सरसाइज भी उसकी कर चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे प्रोनाउन। प्रोनाउन होता क्या है? जो देखो इसके नेम नेम से पता चल रहा है pronoun, meaning of pronoun. Pronoun, pro का मीन्स है फॉर, फॉर का होता है के लिए, जो नाउन के लिए यूज़ होता है। ऐसे ऐसे वर्ड्स जो नाउन के लिए यूज़ किए जाते हैं क्या होते हैं वो प्रोनाउन होते हैं। जैसे ही, शी, तुम पढ़ते आए हो, ये सब क्या होते हैं प्रोनाउन। ओके, इसकी डेफिनेशन है pronoun are the words used in place of a noun. Noun की जगह पे जो वर्ड यूज़ किए जाते हैं वो क्या होते हैं, वो आपके प्रोनाउन होते हैं। ओके, फॉर एग्जांपल देखो, अब सीता एक अच्छी लड़की है, सीता एक अच्छी लड़की है, ठीक है, ये क्या है, नाम, नाउन है ये, सीता एक नेम है। नाउन क्या होता है, नेम ऑफ एनीथिंग। जो नाउन की जगह पे यूज़ होता है वो क्या होता है, प्रोनाउन। अब देखो यहाँ पे उसके बार बार प्रोनाउन को पढ़ने की, उसको आ, सीखने की क्या ज़रूरत होती है, क्या नीड होती है उसके। अब देखो अगर प्रोनाउन ना होता तो हम क्या कैसे पढ़ते, सीता एक अच्छी लड़की है, सीता सिक्स्थ में पढ़ती है, सीता के पास एक किताब है। तो यहाँ पे बार बार में क्या रिपीट हो रहा है, सीता सीता सीता। तो इसके जगह हम कह सकते हैं, जैसे एक बार बोलने के बाद क्या है कि वह सिक्स्थ में पढ़ती है, उसके पास एक किताब है। तो ये जब यहाँ पे हमने क्या यूज़ किया, she, she use कर लिया सीता के जगह पे। सी क्या हो गया, सी आपका प्रोनाउन हो गया, ये नाउन। तो नाउन की जगह पे हमने क्या यूज़ कर लिया, शी। तो शी क्या हो गया आपका प्रोनाउन। ओके, अब सीता के पास एक किताब है। अब इसके यहाँ क्या कर लेंगे, अब जो उसके करेंगे हम हिंदी में, ठीक है, तो कि क्या हो जाएगा वो, वो प्रोनाउन की नाउन की जगह पे प्रोनाउन यूज़ होगा। ओके, देखो हम एग्जाम्पल देखते हैं, उससे समझ में आएगा कि नाउन और प्रोनाउन का। तुम्हारा नाम क्या है, अब देखो यहाँ पे प्रोनाउन क्या है, तुम्हारा नाम क्या है। देखो अगर हम यहाँ पे जो क्या है, ये क्या आपका प्रोनाउन है, ये क्या नाउन की जगह पे तो यूज़ किया है ना। सोचो अगर यहाँ पे क्या नहीं होता तो कोई भी नेम कर देते हम, जैसे मैंने राहुल कर रखा है, यहाँ पे कुछ भी कर देते, सीता गीता राम अमन जो भी। तो यहाँ पे क्या आता, सीता तुम्हारा नाम क्या है, तुम्हारा नाम जैसे राहुल है, तो राहुल की जगह पे क्या हो गया, तो क्या तुम्हारा हो गया प्रोनाउन। ओके, ऐसे ही जो भी, ऐसा नहीं होता कि यहाँ पे आएगा तो ही प्रोनाउन होगा या यहाँ पे आएगा तो भी, जो नाउन की जगह पे जो वर्ड यूज़ में लिया जाता है वही प्रोनाउन होता है। ओके, सेकंड क्या है, वहाँ कौन खड़ा है। अब अगर यहाँ पे हम कर देते वहाँ राम खड़ा है, तो यहाँ पे राम क्या हो जाता, प्रोनाउन हो जाता, ठीक। अब यहाँ पे क्या है, सीता कर देते तो ये पे क्या सीता क्या था आपका नाउन था, बट हमने नाउन को यूज़ न करके हमने यहाँ पे कौन यूज़ कर दिया, तो कौन क्या है आपका प्रोनाउन है। जैसे तुम्हारी जो और एग्जाम्पल है, तुम्हें कौन बुला रहा है, अगर हम यहाँ पे नेम कर देते हो तो तुम तुम्हारा नाउन था, अब यहाँ पे नाउन नहीं है तो क्या है तुम्हारा कोई, ये प्रोनाउन हो गया। यह मेरी कार है तो यह क्या है, अगर हम मैं इसकी जगह पे कोई कार का नेम ऐड कर देती तो क्या हो जाता, वो नाउन हो जाता, और यह जो है ये प्रोनाउन है। ओके, अब उसके बाद तुम्हारा आता है कि प्रोनाउन कौन से होते हैं। देखो आप पढ़ते आए हो तुम, I, we, you, they, he, she, it, ये तुम्हारे क्या है, ये तुम्हारे पर्सनल प्रोनाउन है। अब इनको पर्सनल प्रोनाउन क्यों कहते हैं, क्योंकि इनके बारे में पर्स पर्सनल किससे बना है, पर्सन से। तो पर्सन के बारे में जो बात होती है, अब ये क्या है, ये सारे पर्सन के बारे में ही तो बात करते हैं। आई, वी, यू, आई मैं, वी हम सब, यू तुम, दे जो ग्रुप होता है, ही, शी, ये सब क्या है, ये सब एक पर्सन के बारे में बात करते हैं, इसलिए क्या हो गए पर्सनल प्रोनाउन। अब यहाँ पे इट है, अब इट का तुम बोलोगे कि इट तो नॉन लिविंग में यूज़ होता है, फिर ये पर्सन में कैसे वो ऐड हो गया। तो देखो इट होता है वो लिविंग और नॉन लिविंग दोनों में यूज़ होता है। जो एनिमल्स होते हैं वो तो लिविंग होते हैं ना, तो उनमें हम ही शी का यूज़ नहीं करते, उनके हम उनमें हम क्या यूज़ करते हैं, उनमें हम ही शी को न ऐड करके इट का यूज़ करते हैं। तो एनिमल्स तो लिविंग है, तो हो गया ना लिविंग में भी यूज, वेरी गुड। अब जिसका जेंडर नहीं पता, जैसे छोटे बेबी होते हैं या एनिमल्स होते हैं जिसका हमें जेंडर नहीं पता होता, वहाँ पे भी तो हम इट का यूज़ करते हैं ना। तो लिविंग it है तुम्हारा लिविंग और नॉन लिविंग दोनों में यूज़ होता है, ठीक है। और इनको पर्सनल इसलिए कहा गया है क्योंकि ये पर्सन के बारे में बात करते हैं और ये ये ज़्यादा बातचीत में यूज़ होते हैं, इसलिए इनको क्या कहते हैं, इनकी एक अलग कैटेगरी है, वो क्या है, पर्सनल प्रोनाउन। Thank you.